दोस्तों, ये कहानी एक सच्ची घटना के ऊपर आधारित है, जिसमें हम एक ऐसे आदमी को देखेंगे जो एक चट्टान से गिर जाता है, जिस वजह से उसका एक हाथ और एक पैर काम करना बंद कर देता है। इतनी मुसीबत आने के बाद भी वो आदमी उस आइलैंड पर कैसे सरवाइव करता है और आखिर में क्या वो उस आइलैंड से बच पाता है। तो कहानी की शुरुआत में हम एल्वेरो और उसकी एक्स गर्लफ्रेंड एना को देखते हैं। एल्वेरो एना को उस जगह पर लेकर आया था जहाँ पर उसके साथ इतना बड़ा हादसा हुआ था। यहाँ पर वो एना को अपने साथ हुई हादसे के बारे में बताता है और कहानी फ्लैशबैक में चली जाती है। एल्बेरो अपने बेस्ट फ्रेंड नीलो और बाकी दोस्तों के साथ सर्फिंग करता है और सर्फिंग करने के बाद रात को वो लोग पार्टी करते हैं, जहां पर नीलो उन लोगों से कहता है कि वो बहुत ही जल्दी कनाडा शिफ्ट हो जाएगा क्योंकि उसकी गर्लफ्रेंड प्रेग्नेंट है, इसीलिए अब उसके साथ उसे रहना होगा। अब ये बात सुनकर एल्वेरो नीलो के ऊपर नाराज हो जाता है क्योंकि उन दोनों ने प्रॉमिस किया था कि वो दोनों पूरी दुनिया घूमकर सर्फिंग करेंगे, लेकिन नीलो अब यहाँ से जा रहा था। अगली सुबह एल्वेरो की जब आंख खुलती है तभी वो डिसाइड करता है कि वो एक रैंडम जगह पर सर्फिंग करने के लिए जाएगा, क्योंकि उसे नई जगह पर सर्फिंग करना काफी अच्छा लगता है, जिस वजह से वो उस नए जगह पर पहुंच जाता है जहां पर वो सर्फिंग करने वाला है। इसके बाद वो अपनी कार को वहीं पर ही छोड़कर सर्फिंग बोर्ड लेकर सर्फिंग करने के लिए निकल जाता है। वो जब एक चट्टान के ऊपर से होकर जा रहा था तभी उसका पैर फिसल जाता है और वो अपने आप नीचे की तरफ खिसकने लगता है। चट्टान के किनारे में पहुंचकर वो किसी तरीके से एक चट्टान को पकड़ लेता है। एल्बेरो इसी तरीके से काफी देर तक उम्मीद में लटका रहता है कि कोई ना कोई उसे बचाने के लिए वहां पर आएगा, लेकिन वहां पर कोई भी नहीं था। थोड़ी देर में उसके हाथ और पैर में भी दर्द करने लगते हैं और अगर उसके हाथ गलती से भी छूट जाता है तो वह चट्टानों के ऊपर गिरने की वजह से मारा जाएगा। एल्बेरो ये बात जानता था, लेकिन फिर भी वो लहरों का चट्टानों के साथ टकराने की समय याद रखता है और दोबारा जब लहर चट्टान के साथ टकराने के लिए आती है तभी वो कूद जाता है। कूदने की वजह से उसका एक पैर और एक हाथ काफी बुरी तरीके से घायल हो जाता है, लेकिन खुशी की बात तो ये थी कि एल्वेरो जिंदा बच गया था। खैर, अब वो उठकर चलने की कोशिश करता है, लेकिन चोट लगने की वजह से उसका पैर काम करना बंद कर दिया था, इसीलिए वो नीचे गिरकर बेहोश हो जाता है। जब वो होश में आता है तो वो अपनी चोटों को चेक करता है कि कहाँ पर उसे चोट लगी है। इसी दौरान वो अपने हाथ और पैर के उंगलियों को हिलाने की कोशिश करता है, लेकिन उसका पैर सही से काम नहीं कर रहा था। एल्बेरो अपने मोबाइल को चेक करता है ताकि वो उसकी मदद से किसी को कॉल करके यहाँ पर मदद के लिए बुला सके, लेकिन उसकी मोबाइल में पानी जाने की वजह से मोबाइल खराब हो चुका था। अब एल्बेरो मदद के लिए जोर जोर से चिल्लाता है, लेकिन इससे उसे कोई भी फायदा नहीं होता क्योंकि वहाँ पर दूर दूर तक कोई भी नहीं था। वो इसी उम्मीद के साथ वहीं पर ही सो जाता है कि कोई न कोई उसे बचाने के लिए जरूर आएगा, पर लहरों की वजह से उसका मोबाइल भी पानी के अंदर डूब जाता है। थोड़ी देर बाद एल्वेरो सोचता है कि उसे इस समंदर को तैर करके पार करना होगा क्योंकि उसके सामने खड़ी चट्टान थी जिस पर वो नहीं चढ़ सकता था।
इसीलिए वो अपने एक हाथ और पैर की मदद से तैरकर समंदर को पार करने की कोशिश करता है, क्योंकि उसके दूसरे हाथ और पैर ने काम करना बंद कर दिया था। काफी देर तक तैरने के बाद उसके पेट में दर्द होने लगता है, क्योंकि चोट लगने की वजह से उसके पेट में इंटरनल ब्लीडिंग हो रही थी। एल्बेरो अपने हाथ और पैर को हिलाए बिना अपनी पूरी बॉडी को पानी के ऊपर रखने की कोशिश करता है, क्योंकि हिलाने पर उसे बहुत दर्द हो रहा था, जिस वजह से वो यहाँ से जिंदा निकलने का आस छोड़ देता है और वो समंदर की गहराइयों में डूबने लगता है। इसके बाद उसे अपनी गर्लफ्रेंड एना की याद आती है, जिसके बाद वो फिर से अपनी पूरी जान लगाकर तैरकर समंदर के ऊपर आता है। अब हम देखते हैं कि इतनी मेहनत के बाद आखिरकार वो दूसरे किनारे तक पहुंच जाता है, लेकिन वो शहर से अभी भी काफी दूर था। पर वो फिर से पानी में नहीं जा सकता है क्योंकि उसकी बॉडी में काफी तेज दर्द हो रहा था और वो अगर फिर से पानी में जाता है तो इंटरनल ब्लीडिंग की वजह से उसकी मौत हो सकती है। अब एल्बेरो को वहां पर फंसे हुए पूरे 24 घंटे बीत जाता है, जिस वजह से वो वहीं पर ही लेट जाता है और जमीन पर एक बड़ा सा एसओएस का मैसेज भी लिख देता है, ताकि अगर कोई उसे ऊपर से देखे तो उन्हें पता चल जाएगा कि यहाँ पर कोई फंसा हुआ है। एल्बेरो इस उम्मीद में वहाँ पर लेटा हुआ था कि काश यहाँ पर कोई उसकी मदद के लिए आएगा, लेकिन किसी को भी ये पता नहीं था कि एल्वेरो यहाँ पर सर्फिंग के लिए आया हुआ है। खैर इसके बाद एल्वेरो की बैग में जो फॉयल पेपर था वो उसे अपने हाथ में लपेट लेता है ताकि उसे कोई भी इन्फेक्शन ना हो। इसी बीच उसे पानी में तैरता हुआ एक पुराना सर्फिंग बोर्ड दिखाई देता है, जिसको लेने के लिए वो बहुत मुश्किल से उसके पास रेंगते हुए जाने लगता है। पर तभी एक लहर उसे बहुत तेजी से एक चट्टान पर लाकर पटक देता है। अब वो घायल हालत में पानी के अंदर डूब रहा था, पर किसी तरीके से वो अपने बैग को एक चट्टान पर लटका कर लहरों का सामना करता है। उसी वक्त ऊपर से एक हेलीकॉप्टर भी गुजरता है, लेकिन एल्वेरो की बदकिस्मती होती है कि उसका ध्यान एल्वेरो के ऊपर नहीं जाता। एल्वेरो जब होश में आता है उसी वक्त एक सी बर्ड उसे मरा हुआ समझकर उसकी चोट से एक बाइट खा लेती है, जिसके बाद एल्वेरो की चोट और भी ज्यादा गहरी हो जाती है। एल्वेरो बिना खाना और पानी के बहुत टाइम से संघर्ष कर रहा था, इसीलिए वो बहुत थक जाता है और अपने पास रखी हुई चीजों को चेक करता है कि कहीं से उसे पीने के लिए पानी मिल जाए, लेकिन काफी देर तक ढूंढने के बाद भी उसे पीने के लिए एक बूंद भी पीने का पानी नहीं मिलता। वो एक मछली पकड़ने की कांटा से अपने चोट पर टाका लगाता है और रात को एक छोटे से गड्ढे में फॉयल पेपर बिछाकर उसमें टॉयलेट करता है। उसके पास पीने के लायक पानी ना होने की वजह से उसे मजबूरी में अपना यूरिन पीना पड़ता है। थोड़ी देर में उसके घाव से खून बहने लगता है, जिसको रोकने के लिए एल्वेरो अपने हाथ को मिट्टी के नीचे दबा देता है, लेकिन इससे उसका खून तो रुक जाता है पर उसे काफी तेज दर्द होता है।
एल्वेरो की किस्मत इतनी खराब थी कि उसकी मुसीबत खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी, क्योंकि रात को टेम्परेचर गिरने लगता है और काफी ठंड लगने लगता है, जिस वजह से ठंड से बचने के लिए एल्वेरो एक गड्ढे में घुसकर अपने ऊपर पास में ही रखी हुई एक मछली पकड़ने वाली जाली को लपेट लेता है। तभी एल्वेरो को दूर बादल गरजने की आवाजें सुनाई देता है, जिसको सुनकर एल्वेरो काफी खुश हो जाता है क्योंकि अब उसे आखिरकार अपना यूरिन नहीं पीना पड़ेगा। लेकिन बदकिस्मती से सिर्फ दो चार बूंदे गिरने के बाद बादल वहां से चला जाता है, जिसको देखकर एल्वेरो निराश और दुखी होकर फिर से वहीं पर ही सो जाता है। अगली सुबह जब वो नींद से उठता है तभी वो अपने फोन को रिंग होते हुए सुन पाता है। वो हर तरफ अपने फोन को ढूंढ रहा था और आखिर में उसे रेत के नीचे अपने फोन को दबा हुआ मिलता है, जिसको पाकर वो काफी खुश हो जाता है। वो देखता है कि उसके फोन में उसके मॉम और डैड वीडियो कॉल कर रहे थे, इसीलिए वो अपने मॉम और डैड को उसके साथ हुई इस हादसे के बारे में बताता है, लेकिन उसके मॉम और डैड उसे कोई भी जवाब नहीं देते। दरअसल ये सब कुछ बस उसका एक इमेजिनेशन था। काफी समय तक खाना और पानी की एक बूंद भी ना पीने की वजह से उसके दिमाग में ये सब कुछ आ रहा था। ये सब कुछ जानने के बाद भी वो अपने मॉम डैड से वीडियो कॉल पर बात करता रहता है और अपनी पुरानी सभी गलतियों के लिए उनसे माफी भी मांगता है, क्योंकि उसे पता चल गया था कि वो यहाँ से जिंदा वापस नहीं जा सकता है। खैर इसके बाद उसे वही सर्फिंग बोर्ड दिखाई देता है जिसको उसने पहले भी देखा था। इस बार वो सर्फिंग बोर्ड लहरों की वजह से किनारे पर आ गया था, इसलिए एल्वेरो उसे लाने के लिए उसके पास जाता है। यहाँ पर एल्वेरो को लगता है कि सब कुछ ठीक हो चुका है और वो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ एंजॉय कर रहा है और सर्फिंग कर रहा है, लेकिन ये सब कुछ सिर्फ उसका इमेजिनेशन है क्योंकि रियल में वो अभी भी वहीं पर ही फंसा हुआ है। एल्वेरो के पास अब सिर्फ दो ही रास्ता था। पहला तो वो यहाँ पर रुककर अपनी मौत का इंतजार कर सकता है और दूसरा वो हिम्मत के साथ उस समंदर को पार करने की कोशिश कर सकता है। एल्वेरो दूसरे रास्ते को चुनता है और वो सर्फिंग बोर्ड को लेकर समंदर को तैरकर पार करने की कोशिश करता है, लेकिन थोड़ी दूर चलने पर उसकी पूरी एनर्जी खत्म हो जाती है और दर्द की वजह से उसके हाथ पैर भी काम करना बंद कर देते हैं, जिस वजह से वो अपने आप को बचाने की सारी उम्मीदें खो देता है और उसे लगता है कि उसकी मौत बहुत नजदीक है। इसीलिए एल्वेरो अपने आप को बचाने की ज्यादा कोशिश नहीं करता और वो डूबकर समंदर के गहराइयों में जाने लगता है। लेकिन उसका सर्फिंग बोर्ड अभी भी पानी के ऊपर ही तैर रहा था, जिसको वहाँ पर एक जहाज के लोग देख लेते हैं और वहाँ पर आकर वो लोग एल्वेरो को मरने से पहले बचा लेते हैं। इसके बाद एल्वेरो को हॉस्पिटल भेज दिया जाता है, जहाँ पर उससे मिलने के लिए उसका बेस्ट फ्रेंड नीलो और उसकी एक्स गर्लफ्रेंड एना आती है। मूवी के आखिर में हमें रियल एल्वेरो को दिखाया जाता है जिसके साथ ये हादसा हुआ था, जो कि उस जगह को काफी ध्यान से देख रहा था जिस जगह पर उसने अपनी मौत को इतनी करीब से देखा था। साथ ही साथ मूवी के आखिर में हमें वो रियल फुटेजेस भी दिखाया जाता है जिसमें रेस्क्यू टीम ने एल्वेरो को रेस्क्यू किया था। और दोस्तों इसी के साथ ही इस मूवी की कहानी खत्म हो जाती है।